नमस्का, मैं होसासी आयो जरकन की टॉप 25 पर मों खबर जानते हैं मोदी सरकार के 8 साल पूरे होने पर प्रधान मंतरी देशवासियों को इस मौके पर बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर से रूबरू कराएंगे बता दे केंद्रे में पी एम मोदी के नेतित में भाजपा सरकार के 8 साल 26 माई को पूरा हुए है इस दोरान समाज के हर वर को ससक्त बनाने की पूर्जोर कोशिस हुई भारत विश्व गुरू बनने के मोर्चे पर काफी तेजी से आगे बढ़ा देश विदेश में पी एम मोदी के गुज सुनी गई बता दे की अब तक मन की बात में प्रधान मंत्री अलग-अलग मसलों पर सीधे लोगों से जूड़ कर जानहित की बात करते रहे हैं मोसम विभाग ने बताया कि जार्खन के पूर्वी छेत्र देवगर दुमका जामतला धनबात गोड़ा पाकुड और साहेव गांज वा निकटवर्ती मद्य भाग रांची, रामगर, हजारी बग, बोकारो, गुमलावा, खुटी में कहीं-कहीं हलके वा मतदर्च की बारिश होने की संभवना है यह सिलसिला 2 जून तक कायम रहेगा साथ ही इन हिस्वों में 28 वा, 29 को मेक, गरजन वा, बजरपात को लेकर एलो अलट भी जारी किया है रहमान सुरेन के द्वारा 31 माई को उपस्थित होने में और समर्ता ब्याक्त करते हुए समय की मांग की गई थी जिसके बाद चुनाव आयोग ने नई तारिक 16 जून निधारित की है भारत निर्वाज चन आयोग द्वारा इस समंद में मुख्य मंत्रे हमान सुरेन और भारतिय जन्ता पार्टी को चीठी उपलवद करा दी गई है इससे पहले 10 माई को सियम हमान सुरेन ने नोटिस का जबाब देने के लिए चुनाव आयोग से 4 सबता का समय मंगा था लेकिन उन्हें 10 दिन का समय परदान किया गया था चुनाव आयोग ने इस मामले में हमान सुरेन को 31 माई को ब्यक्तिगत रूप से या अपने वकिल के माद्यम से पेज होने के लिए कहा था सोनिया गांधी से मिलने पहुंचे सियम हमान राजसभा चुनाव को लेकर जारखन में सियासी सरगर मी तेज हो गई है इसी बीच सनी वर को जारखन के मुख्यमंति हमान सुरेन दिल्ली में कांग्रेस के राश्ट्री अध्यक सोनिया गांधी से मुलकात करने पहुंचे मीडिया रोपेट के मुताबिक सोनिया गांधी और हमान सुरेन के बीच मुलकात के दुरान राजसभा की सीट को लेकर चर्चा हुई बताया जा रहा है कि राजसभा की एक सीट पर सता धारी कटबंधन के जीतता है हालाकि या सीट किस दल के खाते में जाएगी इसको लेकर उहापो का महौल बना हुए है इस सब के बीच अब तक जो जनकारी सामने आ रही है उसके उनसा जार्खन मुक्ति मोर्चार कांग्रेस साजधा है उमिद्वार देने को तयार दिख रहे हैं पंचायत चुनाव बाइलेट बॉक्स छीन कर पानी डालने वाले दो मुखिया पर त्यासी समेद पांच को जेल पच्मी सिम्भूम जीले के मजगावा परखन में जार्खन पंचायत चुनाव के चौनतेवा अमतिम चरन की मदान परक्रियाग दोरान सेक्टर 15 के पूर्ती साई उतकर्मिक प्राथ्मिक बिद्याले के बूथ नंबर 100 वा 117 पर मत पेटी में पानी डालने के मामले में पुलिस ने करवाई की है बता दे दो मुखिया पर त्यासी समेद पांच लोगों को जेल भेज दिया गया है इसमें घोडा बांध पंचायत के मुखिया पर त्यासी बूधराम हेमरम सामिल है राई सभा चुनाव में बीजेपी एक सीट पर लड़ेगी चुनाव दिपक परकास परदेश कोर कमिटी के बैठक के बाद भाजपा परदेश अध्यक्स दिपक परकास ने कहा है भाजपा जारखन में राई सभा के लिए एक उमिद्वार चुनाव मैदान में उतारेगी राई सभा उमिद्वार के चर्चा के लिए परदेश कोर कमिटी के बैठक साही प्लेटफरम नहीं है भाजपा को राई सभा की एक सिर्जितने में कोई परिसानी नहीं आएगी बता दे दिली में अनुसुजित जन जाती के बिकास के लिए मत्पूर बैठक हो रही है इसमें अर्जुन मुंडा बाबुलर मरांडी, समीर उराओ, झारखन, प्रभारी दिली सेकिया भाग ले रहे है झारखन का लाल संदीप पाल लदाख में सहीद हज़ारी बाग सहर के खिरगाव गडरिया मुहला का रहने वाला सेना का जवान संदीप कुमार पाल लदाख में हुए हाधसे में 27 माई को सहीद हो गया है घर वालों को फोन पर उनके सहीद होने की जनकारी मिली है सहीद जवान संदीप के बड़े भाय मनीस पाल ने बताया कि सहीद होने की जनकारी सेना के पता दिकारी सदीक ने दुर्भास पर दी है इसकी जनकारी मिलते ही सोक के लिए और फैल गाई बता दे उनके घोर पर लोग जमा है जो पार्थिव सरीर की एक जलक देखने का आने का इंतियार कर रहे हैं हेमंत सोरेन का जानात तय बाबुलाल मरांडी जारखन के पूरो मुख मंतरी और भाजपा विधायक दलकिनेता बाबुलाल मरांडी ने कहा है कि मुख मंतरी हमंस्रेन और उनकी सरकार का पाप गुहार कर रहा है पाप का खड़ा फुटने का समय नजदीक आगया है उनका जानात तय है बाबुलाल ने कहा है कि जैसे जैसे परवतर निदे साला एडी की जाच आगे बढ़ रही है सरकार संरक्षित दलाल लुटेरा और गंध मचार है अपसर बेनकाब हो रहे हैं उन्होंने काया कि भरष्टा चार पर हो रहिता वर्तोर करवाई से आम लोगों में या उमीद जगी है कि उन्हें सरकार संरक्षित लूट और कुछ अपसरों के राक्षिसी तंड़ों से बहुत हद तक मुक्ती मिलेगी पूजा सिंगल के लिए जेल में आया गद्दा रांची के होटवार जेल में बंद निलंबित आई एस अधिकारी पूजा सिंगल से मिलने उनके अधिवक्ता और रिस्तिदार सनिवार को यहां पहुँचे मुलकात करने वाले का नाम सुधान्सू बताया जा रहा है उन्होंने मुलकाती राइस्टर में अपने नाम की एंट्री रिस्तिदार और अधिवक्ता के रूप में की है बताया जा रहा है कि पूजा सिंगल के लिए जमानत के अरजी अधालत में दाखिल करने की त्यारी है इस वज़ा से यह अहम मुलकात हो सकती है हलाकि पूजा सिंगल की ओर से किसी तरह की जमानत अरजी नियालाय में दाखिल नहीं की गई है हेमंत सोरेन के चहेते पंकज मिसरा की चेतावनी ब्रश्टा चार के संगीन आरोपे निलंबीत जारखन की आई-एस अधिगारी पूजा सिंगल के खिलाब चल रहे हमनी वे जाच एजेंसी इडी के बुलावे का इंतजार कर रहे हैं पंकज मिसरा ने कहा आई कि उन पर वे लोग आरोप लगा रहे हैं जो सत्ता से बाहर हैं और बेदख्खल हैं विपक्ष का काम ही आरोप लगाना है आज से रांची में बड़े वाहनों की नो इंटरी राइधानी रांची में आज से नो इंटरी लागू रहेगा कंटा टोली फलाई उभर निर्मान को लेकर कंटा टोली चोग में भारी वाहनों की नो इंटरी लागू कर दी गई है कांटा टोली चौक के आसपास भारी वाहन परवेस नहीं कर पाएंगे फलाई ओहर निवान कारे प्रारम होने के बाद कांटा टोली चौक पर लग रहे जाम को देखते वे ट्रैफिक पुलिस ने बड़ा फैसला लिया है ट्रैफिक पुलिस की ओर से इसका आदेश जारी कर दिया गया है भारी वाहन के परवेस पर रोक का आदेश रविवारात को प्रभावी है कांग्रेस को राई सभासीट देने पर राजी हुए सीम हेमान्त कांग्रेस को राई सभा सीट देने पर हमंत सुरेन राजी हो गए है समाचार एजेंसी ए एनाई के सूतरों के हवाले से खबर दी गई है कि कांग्रेस अध्याग सोनिया गांधी से मिलने पहुंचे जारखन के मुख्य मंतरी हमंसुरेन ने कांग्रेस को राई सभा सीट देने इसने बैंकों को 75 क्लोर का लगाया चुना बैंक आफ इंडिया वा युनाइटेड बैंक आफ इंडिया को 75 क्लोर रुपए का चुना लगाने के मामले में मनी लंडिंग एक्ट के तहट अनुसंधान कर रही परवतर निदे साले ने रांची के कांट के रोड निवासी बिल्डर ग्यान परकास सरावगी सहीद दस आरोपियों के खिलाप इडि की रांची सिद बिसेत अदालत में चार्ट सिर दाकिल किया है और निवासी अरोपियों में ग्यान परकास सरावगी का चार्टर अकाउंटेट और नीस अगरवाल अमीत सरावगी अविसेक अगरवाल वा उनकी 6 कंपनिया सामिल है पड़ाई में किस जाती के विद्यार्थी कर रहे कैसा परदासन रिपोर्ट जारी ही राज्य में जार्खन एकेडमी कौंसिल की मैटरिक परिक्षा में OBC सिरेनी के विद्यार्थियों का सबसे बेतर पईनाम रहता है पिछले साल की परिक्षा में इस सिरेनी की विद्यार्थियों के इस परिक्षा में उतिन होने का परतिस्थ अने सिरेनी की विद्यार्थियों से अधीक था बता दे 생 toy outlet national achievement survey 2021 में दस वी काक्षा में OVC सिरेनी के विद्यार्थि पिछड़ गए है इसमें समाने सिरेनी के बिद्यार्थी का पर्दसन सबसे बेतर रहा है केंद्रिय सिक्षा मंत्राले द्वारा जारी नेशनल अचीमेंट सर्वे 2021 के रिपोर्ट के अनुसार दसवी कक्षा में समाने सिरेनी के बिद्यार्थी का सभी भी समय औसत स्कोर 45 रहा है बालू खरीदने की मिल गई छूट जारखन राज खनीज विकास नीगम के 22 बालू घाटों में से 17 में भरपूर एस्टोक उपलवध है और अब यहां से कोई भी ब्यक्ति बालू की खरीदारी कर सकता है बालू की दरे वही होगी जो पहले से निधारी था है लोगों को अपनी बेवास्था से बालू को मंगवाना होगा और इस तरह से परिवहन सुल्प के कारान कीमत कुछ अधिक पर सकती है फिर भी यह पजार से सस्ता पड़ेगा बता दे घाटों की सूची के साथ JSMDC ने इसके MDO के नाम और एजनसी की लोगों की सूची भी जारी किया है ताकि उपभोकता बालू की ख़योदारी आसानी से कर सके बीरसा मुंडा विश्वास रैली पांच जून को केंद्रिय मंत्री अरजुन मुंडा ने कहा है कि पर्धान मंत्री नायंद मुदिक नेतिवत में आट साल के कार्यकाल में विकास यात्रा तेजी से आगे बड़ी है गाउं का लक्षे रहकर अंतियोदाय के सपने को सकार किया जा रहा है उन्होंने कहा है कि पर्धान मंत्री ने ही भागवान बिर्षा मुंडा के संगर्स और जनजातिय महापूर्सों के गठा को राष्ट्रिय जनजातिय गौरदिवस के रूप में पचान दी अब देश के साड़े दस को अधिवासी परिवारों को ध्यान में रखते हुए पांच जुन को भागवान बिर्षा मुंडा की भूमी पर बिर्षा मुंडा बिश्वास रैली का आउजन किया जा रहा है हेमंत सुरेन को सत्ता से हटाए बिना चैन नहीं सोयेंगे दिपक परकास हजारी बाग भाजपा के परदेश अध्यक्ष दिपक परकास ने मुख्य मंत्री हमंसुरेन के नितित में चल रही सरकार को उखाड फिकने का वाहान भाजपा करकाताव से किया है हजारी बाग में आयोजित भाजपा की परदेश कार्यसमिती बैठक में उन्हेंने पर्टी करकाताव को संकल्प दिलाया कि वे राज सरकार की जन विरोधी नितियों खिलाब संगर्थ जारी रखे और नकेल कसे कहा हम जब तक इस सरकार को सता से बाहर नहीं करेंगे तब तक चैन की निंद नहीं सोएंगे 15 जून तक अवायद माइनिंग पर बीसेस अभियान रांची के उपायुक्त छवी रंजन ने सभी संबंधित DSP और अचला दिकारियों और थाना परभारियों को सक्त निर्देश दिया है कि किसी भी परकार की अवायद माइनिंग पाये जाने पर सक्त से सक्त करवाई करें उपायुक्त रंजन ने बैठक में SP ग्रामीन, SP CT, अपर समहरता, SDM रांची, SDM बुड्डू, सभी SDP, सभी CO और थाना परभारियों को अवसक निर्देश दिया है इस संब्ध में उपायुक्त रंजन के अध्यक्स्ता में जीला अस्तरिये खनन टास्पोर्च की बैठक आउजित की गई दुमका में 65 क्रोसर प्लांट धवास्त दुमका जीली के उपायुक्त रवी, संकर, सुकला के नितित में जीला परसासन ने सिकारी पड़ा के पत्थर अध्योगिक छेतर में अब तक सबसे बड़ी करवाई की है अवैद रूप से संचालित कई क्रोसर, क्रोसर करया लोग और अने संदचनाव पर बुल्डोजर चला कर उन्हें धवस्त कर दिया है परसासन ने सनिवार को 65 से अधिक क्रोसर प्लांट को धवस्त किया है इस मामले में 8 लोग गिरफतारे भी किया गया है साथ ही तीन हाईवा को जबत भी किया गया है जारखन के विश्व विद्यालियों में नई सिक्षा नीती जल्द जारखन के विश्व विद्यालियों में नई सिक्षा नीती लागू करने की परकिरिया चल रही है इसके अतिरिक्त कोलान उनिवर्सिटी में भी इसे लागू करने की परक्रिया चल रही है धन्यवाद